नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Acchi tips यूट्यूब चैनल में। आज मैं आपको इस वीडियो में बताऊंगी घर के मुख्य द्वार पर क्या लगाना चाहिए। आप इस वीडियो को शुरू से लेकर आखिरी तक पूरा देखें ताकि आपको पूरी जानकारी मिल सके। अगर आपके जीवन में आर्थिक समस्याएं हैं जो खत्म होने का नाम ही नहीं ले रही हैं, या फिर अथक प्रयास करने के बाद भी आय के साधनों में किसी तरह की वृद्धि नहीं हो रही है, तो आप vastushastra का सहारा ले सकते हैं। इसके मुताबिक एट ऐसी चीजें हैं जिन्हें अगर मुख्य द्वार पर लगा लिया जाए तो आर्थिक संकटों से छुटकारा मिल जाता है। साथ ही घर में धन धान्य के भंडार लग जाते हैं। मुख्य द्वार पर तुलसी का पौधा, vastushastra कहता है कि घर के मुख्य द्वार पर तुलसी का पौधा लगाना चाहिए। साथ ही हर शाम को इस पौधे के नीचे दीपक जलाकर रख देना चाहिए। इससे घर हमेशा धन धान्य से परिपूर्ण रहता है। देवी लक्ष्मी के शुभ पद चिन्ह, वास्तु के मुताबिक घर के मुख्य द्वार पर देवी लक्ष्मी के शुभ पद चिन्ह प्रतीक को लगाना चाहिए। इससे घर में किसी भी तरह की नकारात्मक ऊर्जा प्रवेश नहीं कर पाती। साथ ही मां लक्ष्मी की कृपा से आर्थिक परेशानियों से निजात मिलती है। लक्ष्मी जी की फोटो से भी बरसती है कृपा। मां लक्ष्मी के पद चिन्हों के अलावा आप मुख्य द्वार पर उनकी फोटो भी लगा सकते हैं। इससे घर में आने वाले आर्थिक संकट अपने आप ही दूर हो जाते हैं। मां लक्ष्मी प्रसन्न होती हैं। स्वास्तिक शुभ लाभ में भी है अकूत संपदा का भंडार। स्वास्तिक और शुभ लाभ श्री गणेश जी को अत्यंत प्रिय है। vastushastra कहता है कि स्वास्तिक चिन्ह और मुख्य द्वार के दाईं ओर शुभ लाभ का प्रतीक लगाने से घर में सकारात्मक ऊर्जा और धन संपदा का भंडार लग जाता है। बंधनवार से आती है मां लक्ष्मी की कृपा। घर के मुख्य द्वार पर बंधनवार जरूर लगाया जाना चाहिए, लेकिन ख्याल रखना चाहिए कि बंधनवार अशोक या फिर आम के पत्तों से ही बना होना चाहिए। इसमें फूल भी लगा सकते हैं। वास्तु कहता है कि अशोक और आम के पत्तों की बंधनवार से घर में नकारात्मक शक्तियों को प्रवेश करने से रोकता है, साथ ही धन धान्य से परिपूर्ण करता है। काले घोड़े की नाल को मुख्य द्वार पर लगाने से लाभ। वास्तु कहता है कि घर के मुख्य द्वार पर काले घोड़े की नाल लगाने से घर को किसी की बुरी नजर नहीं लगती, साथ ही बरकत बनी रहती है। धन धान्य और अनाज के भंडार लग जाते हैं। सूर्य यंत्र मुख्य द्वार पर लगाने से लाभ। vastushastra बताता है कि घर के मुख्य द्वार पर सूर्य यंत्र लगाया जाना बेहद शुभ होता है। सूर्य ऊर्जा और सकारात्मक शक्तियों का द्योतक माना गया है। यही वजह है कि सूर्य यंत्र घर में आने वाली नकारात्मक शक्तियों को प्रवेश नहीं करने देता।
साथ ही घर में आर्थिक समृद्धि लेकर आता है। फ्लावर पॉट भी लाता है धन की सौगात। वास्तु के मुताबिक घर के मुख्य द्वार पर महकने वाले पौधों को पॉट में सजा कर रखना चाहिए। ऐसा करने से घर में सकारात्मक ऊर्जा का प्रवेश होता है और धन धान्य और ऐश्वर्य में वृद्धि होती है। हाँ, एक बात का ख्याल रखें कि फ्लावर पॉट मुख्य प्रवेश द्वार के दोनों तरफ होने चाहिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों। कृपया वीडियो को एक छोटा सा लाइक करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें।